नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Jeevan Kosh. त्योहारों पर कौन ज़्यादा कैलोरीज, मीठा, फैट, वज़न बढ़ना, इन सब के बारे में सोचना पसंद करता है। लेकिन त्योहार के बाद हमेशा याद आता है कि वज़न बढ़ गया, अब काम कैसे होगा। ऐसे में लजीज पकवानों के साथ एक्स्ट्रा फैट, चीनी और एक्स्ट्रा कैलोरी शरीर में पहुंच जाती है। साथ ही कई हानिकारक तत्व भी शरीर में बैठने लगते हैं, जिससे बॉडी फंक्शंस और इम्यून सिस्टम पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इन सभी नुकसानदायक पदार्थों से छुटकारा पाने के लिए आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना ना भूलें। इससे बॉडी डिटॉक्स तो होगी ही, साथ ही अचानक से बड़ा वजन भी कंट्रोल में लाने में मदद मिल सकती है। तो चलिए आज के वीडियो में बात करते हैं त्योहारों के बाद कैसे वजन घटाते हुए बॉडी डिटॉक्स करें ताकि दोबारा अगले त्योहार में जमकर खा सकें। सबसे पहले तो आप कुछ डिटॉक्स ड्रिंक का नुस्खा अपना सकते हैं, जैसे ग्रीन टी, जो शरीर में पहुंचे गैर ज़रूरी फैट को पिघालने और नई ऊर्जा प्राप्त करने में मदद करती है। ये आपको तरोताज़ा रखने, मोटापा घटाने और गले की समस्याओं से बचाने का काम करेगी। नींबू और अदरक की डिटॉक्स ड्रिंक अगर आप सही समय और सही मात्रा में पीते हैं तो इससे वज़न घटाने में आपको मदद मिलेगी। इस ड्रिंक को आपको सुबह खाली पेट पीना होगा। इससे शरीर को एनर्जी मिलेगी और मेटाबॉलिज्म भी दुरुस्त होगा। इसके लिए आप एक गिलास गुनगुने पानी में आधा नींबू निचोड़कर उसमें एक इंच का अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लें। अब इस ड्रिंक को हर रोज़ दो ग्लास दो महीने तक पिएं, आपको फर्क दिखने लगेगा। खीरे और पुदीने से बना डिटॉक्स ड्रिंक न केवल आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है बल्कि वजन घटाने में भी मदद करता है। खीरा और पुदीना पानी में डालने पर उसके पोषक तत्व भी शरीर में पहुंचते हैं। इसे पीने से पाचन भी बेहतर होता है। रोज एक गिलास पानी या अपनी बोतल में खीरे के टुकड़े और पुदीने की पत्तियां डाल लें। इस पानी को पूरे दिन पिएं। दालचीनी का इस्तेमाल वजन घटाने के लिए किया जाता है। इस ड्रिंक से मेटाबॉलिज्म मजबूत होता है और फैट कम होने में मदद मिलती है। एक गिलास गुनगुना पानी लें और एक छोटी चम्मच दालचीनी का पाउडर उसमें डाल दें। अब सोते वक्त इस डिटॉक्स ड्रिंक को पिएं। अपनी डाइट में बथुआ, हरी मेथी, पालक, कड़ी चावल और बीन्स शामिल कर लीजिए। ये सभी फूड्स बहुत लाइट होते हैं लेकिन शरीर को तुरंत एनर्जी देने का काम करते हैं। शरीर में डिटॉक्स और हानिकारक तत्वों को निकालने के लिए हर दिन दोपहर के समय या लंच और डिनर के बीच के समय में आम सलाद खाएं। इस सलाद में गाजर, शलजम, मूली, देसी टमाटर और चुकंदर को जरूर शामिल करें। ये सभी मौसमी सब्जियां यदि कच्ची खाई जाएं तो शरीर को ज़रूरी मात्रा में विटामिन्स और फाइबर्स की प्राप्ति होती है, जिससे शरीर के सभी टॉक्सिन्स बाहर निकलने में मदद मिल सकती है। खाने में हल्दी ज़रूर शामिल करें। सब्जी के अलावा आप हल्दी वाला दूध भी पी सकते हैं।
छाछ और दही का सेवन ज़रूर करें। छाछ को हींग, जीरा और अजवाइन का तड़का लगाकर उपयोग में लाया जा सकता है। दही को दोपहर के समय खाएं। दूध से बने ये दोनों प्रोडक्ट्स में प्रोटीन की भरपूर मात्रा होती है और फैट की मात्रा बहुत ही कम होती है। ये शरीर को प्राकृतिक मॉइस्चर देते हैं और हानिकारक तत्वों को शरीर से बाहर निकालते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि दही और छाछ खाली पेट ना खाएं और शाम के समय बिल्कुल भी ना खाएं। इनका सेवन दोपहर के समय करना चाहिए। डिटॉक्स के लिए फर्मेंटेड फूड का सेवन बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि ये गट को हेल्दी बनाते हैं, जिससे आपकी ओवरऑल हेल्थ भी अच्छी बनी रहती है। आप दही, इडली, चटनी, डोसा, ढोकला, केफिर और अचार का सेवन कर सकते हैं। इसके साथ ही पूरा दिन पानी पीते रहें, एक्सरसाइज करते रहें। शुरू में लाइट एक्सरसाइज से शुरू करके इंटेंसिटी बढ़ाते रहें। अगर आप जिम नहीं जाते तो अचानक से जिमिंग शुरू ना करें। आप मॉर्निंग वॉक और योग जैसी आरामदायक और हल्की एक्सरसाइजेस के साथ शुरुआत कर सकते हैं। तो त्योहार पर जमकर खाएं, लेकिन उसके बाद हेल्दी रूटीन फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, लेकिन ऐसी ही कई हेल्दी वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूंगी। लेकिन सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।